साथ यो हमारे देश में डेमोग्राफिक डिविडेंट हमारी बहुत बड़ी तांकत है चर्चा भी करते हैं लेकिन क्या कोई उनिवर्सिटी है जिसने इसका स्टडी किया है क्या अकिर यह डेमोग्राफिक डिविडेंट है क्या क्या दुनिया में जब डेमोग्राफिक हैं दोहराते हैं लेकिन डेमोग्राफिक डिविदिन के संभावनों पर हम क्यों न काम करें उस्सामर्थ का उपयोग हम आने वाले 20-25-30 साल के लिए देश को कैसे दे सके ऐसे ही हम देखते हैं अब दुनिया के देशों के स्थिति देखिए सम्रुद्द से सम्रुद्द देश भी इस बात से परिशान है कि वहां लोगों की आयू बहुत बढ़ रही है एजिंग प्रॉब्लम है और युवापिड़ी नक के बराबर हो रही है बहुत बड़ा बल्क बुजुर्गों का है उनको जो दुनिया चलानी है उसको चलानी पा कि ऐसा ही होगा जिसमें युवाप कम होगे वृद्द ज्यादा होगे वो दिन आने वाले हैं क्या दुनिया में अभी से कोई है जो इस प्रकार के वृद्द्द्व के कारण उस देश की जो स्थित्या बढ़ी है उसके सॉल्यूशन के लिए उन्होंने रास्ते क्या खोज होना चाहिए उनिवर्सिलिज में आपके लिए अभी से मैं मानता है रिसर्च और काम करने का अच्छा स्कोप होता है और इसके कारण जिन बच्चों को एक प्रोजेक्ट देते हैं उनका एक विजन बनता है उनको भी नई चीज़े समयने का आफसर मिलता है अब है भी हमारे लोग अगर काम करें तो असमीत संभावना है हमारे पास अब हमारे हमने देश में एक योजना बनाई है CDRI की क्लाइमेट कि स्थिति में हमारा इंफरसर कर रहा होना चाहिए कि जो उसका सामना कर सके डिलियन्ट होना चाहिए अब उस पर हमारे रिसर्च की एव वर्षा होती थी, कुद्रत हमारे साथ चलती थी, हम कुद्रत के साथ चलते थे, अब वो हमसे उल्टा चल दी, हम उससे उल्टा चल रहे हैं, और इसलिए हमें इस नए संकड के सामने जीना कैसे उसको सिखने के लिवस्ता करनी चाहिए, आज सारी दुनिया सोलर पावर की तर करें और उसके सामर्थ को हम हमारे जीन ववस्ता का हिस्था कैसे बनाए, सोलार पावर को हमारे यहां इतना महत्वधी आ गया है, सरकार की नीतियों में दिया गया है, लेकिन हम रिशर्च के द्वारा नए नए अनुसंदान के द्वारा, आज नए उक के हिसाब से, नए प्यज्यानिकी समसातनों के साथ इस उर्जा को इस्तिमाल करने के लिए हमें काफी काम करने की जरूरत लगती हैं। बेस्ट प्रोड़क्त क्या हो सकता है। यह तो उनिवर्सिटी रिसर्ट करके देश सकती है। हमारे नएने लोग होते हैं प्रयोक करके देश चेह सकते हैं। नए आत्मईश्वास्कादान नए उकलब्द्य हासिल कर भाए। हमारी उनिवर्सिटी ऐसा नहीं होना ते है। कि अब स्पोर्ट उनिवर्सिटी यहां बन रही हैं। इसलिए बाकी उनिवर्सिटी के नवजवानों को स्पोर्ट से कोई लेना देना है। जी नहीं। हमारी उनिवर्सिटी के मैदान शाम को भरे रहने चाहिए। बच्चों को घर भेजने के लिए महनत करनी पड़े। ये बात आपना हम उनिवर्सिटी के मैदान में होना चाहिए। हमारी उनिवर्सिटी ये लक्ष बना सकती है। एक एक उनिवर्सिटी टाहिए कर सकते हैं कि आने बार से वर्सों में मेरी उनिवर्सिटी कितने गोल्ड मेडल ले आएगी, मेरे स्कूल के कितने विध्यारती, मेरी कॉलेज के कितने विध्यारती आएगे बढ़ेंगे। य यह भी मेरी एक बहुत बड़ी अमानत बन जाएगा है कि सात्यों में स्ट्रे विचारों को इसलिए रख रहा हूं अंगिनत संभावन आए हैं और राष्ट्रिय शिक्षानीति ने आपके हाथ में आउसर दिया है जो पिछले वार्षों में हमारे पात नहीं था इस राष्ट स्ट्रिय शिक्षानीति का नेत्रुत्वां आप सब सात्यों के हाथ में हैं कि अगरे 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 झाल